नमस्कार, मैं हूं मनीषा तिवारी, आप देख रहे हैं HM News. आए बढ़ते हैं आज की खास खबर की ओर। Ulhasnagar शहर की खस्ता हालातों को लेकर प्रशासन लापरवाही तो दिखाई रही है, वहीं दूसरी तरफ contractor का भ्रष्टाचार नेता भी नदारद नजर आ रहे हैं। बरसात के बाद शहर के रास्तों के गड्ढों को भरने का कार्य शुरू किया गया है, लेकिन छह महीने के वारंटी और डामरीकरण ने छह घंटे में ही दम तोड़ दिया है। क्या है पूरा मामला, आइए देखते हैं इस वीडियो में।
यूं तो Ulhasnagar के रास्तों की खस्ता हालतें लंबे समय से है और साल भर नागरिकों को इनके कारण काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। कई दुर्घटनाओं का सामना भी नागरिकों को करना पड़ता है। कई नागरिकों ने अपनी जानें भी गंवाई हैं, लेकिन प्रशासन की लापरवाही और वहीं contractor की और नेताओं की भ्रष्टाचार के कारोबार के बीच शहर के रास्तों के कारण नागरिकों को ही इसका शिकार होना पड़ा है। इस वर्ष भी रास्तों की खस्ता हालतों के कारण नागरिकों ने कई दुर्घटनाओं का सामना किया। ऐसे में बरसात से पहले रास्तों को दुरुस्त करने के लिए जो कार्य प्रशासन को करना चाहिए था वो नहीं किया गया और वहीं नगर सेवकों के कार्यकाल समाप्त होने के बाद मानो की शहर की हालत बद से बदतर थी। ये बात और है कि नगर सेवकों के कार्यकाल में भी शहर के रास्ते दुरुस्त नहीं हो पाए। फिर वह नगर सेवक पहली बार चुन के आए हो या फिर पिछले 20 सालों से चुनते आ रहे हो। इन्हीं में से कई नेताओं ने यह आश्वासन दिया था कि बरसात के कारण कार्य नहीं हो पा रहा। वहीं प्रशासन का भी यही कहना था कि बरसात में रास्ते में डामरीकरण नहीं किया जा सकता। लेकिन जब बरसात का मौसम पूरा हुआ तो शहर के नागरिकों ने सोचा कि अब कहीं ना कहीं इन्हें राहत मिल पाएगी और ये नज़ारा दिखाई भी देने लगा जब रास्तों पर डामरीकरण के कार्य शुरू किए गए। वहीं नागरिकों के साथ धोखा फिर हुआ जब ये डामरीकरण का कार्य पूरा होने के महज छह घंटे के भीतर ही सारा का सारा डामरीकरण उखड़ गया। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार डामरीकरण के कार्य में छह महीने की वारंटी बताई जा रही थी, लेकिन ये कार्य छह घंटे भी नहीं टिक पाया। हालात यह है कि contractor दिन ब दिन लखपति से करोड़पति बनते जा रहे हैं, वहीं राजनेता तो करोड़पति ही हैं, लेकिन जनता अब भी रास्तों में धूल और गड्ढों के कारण अपनी जान हथेली पर लेकर शहर में प्रवास कर रही है। मनपा आयुक्त को इन चीजों पर ध्यान देना चाहिए, किस प्रकार से कार्य किया जा रहा है इस पर उनका निरीक्षण होना काफी महत्वपूर्ण है। लाखों करोड़ रुपए के डांबर जिस प्रकार से शहर के रास्तों में लग शहर के रास्तों को भरने के लिए खर्च किए गए, अब देखना यह है कि प्रशासन या फिर मनपा आयुक्त किस प्रकार से इन ठेकेदारों पर लगाम लगाता है। खैर, अब देखना यह भी होगा कि क्या शहर के नागरिकों को इन जानलेवा गड्ढों से गड्ढों से यानी कि सड़कों से राहत मिल पाएगी।